हाँ जी बच्चा लोग, welcome to Doubtnut. कैसे हैं आप सब? हाँ, आप बोलोगे मैम आप आती हो और हमेशा यही बोलती हो, तो फिर बेटा पूछना तो पड़ेगा ना कैसे हो आप सब और आपकी पढ़ाई कैसे चल रही है। अच्छे होगे तभी तो आप आओगे ना ऑनलाइन, कैसे वरना क्लास कैसे अटेंड करोगे? हम्म, और पढ़ाई ठीक नहीं चल रही तो वही वो भी गलत चीज हो जाएगी, तो वो भी ठीक चलनी जरूरी है, तो इसीलिए पूछना भी जरूरी है। हाँ, तो फटाफट से कमेंट में बता दीजिए कैसे हैं आप सब और पढ़ाई कैसी चल रही है आपकी। हम्म, और हम यहाँ पे शुरू करते हैं फिर अपनी क्लास। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। कौन सा था हमारा चैप्टर? तो हमारा चैप्टर था, स्क्रीन पे लिखा हुआ है, बोलोगे आप सब लिखा हुआ है, लेकिन आप सबको फिर भी पता होना चाहिए कि एक्चुअली भी क्या चल रहा है। हम्म, क्योंकि ऐसे बहुत से बच्चे हैं जो कमेंट में पूछते हैं कि मैम चैप्टर कौन सा चल रहा है, यही नहीं पता होता मैम चैप्टर कौन सा चल रहा है। तो भाई हम बात कर रहे थे प्राणी जगत के बारे में, यानी कि Animal Kingdom के बारे में। हम्म, और अभी तक हमने जो है क्या ग्यारह के ग्यारह संघ पढ़ लिए, ठीक है, ग्यारहवें संघ में हम चल रहे थे कॉर्डेटा। हम्म, तो आज हम बात करेंगे कशेरुकी प्राणी यानी कि वर्टिब्रेट्स के बारे में बात करेंगे आज हम, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं कि भाई आज हम क्या देखने जा रहे हैं, कशेरुकी प्राणियों के बारे में बात करने जा रहे हैं। हम्म, तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और देख लेते हैं कि लास्ट क्लास में हम क्या बात कर रहे थे। हमने यहाँ पर क्या देखा था, आहा क्या हो गया, हमने यहाँ पर देखा था भाई डिवीजन देखा था हमने यहाँ पर, किसका, वर्टिब्रेटा का, ठीक है। तो यहाँ डिवीजन में हमने क्या देखा था कि जो वर्टिब्रेटा है ये दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, किस आधार पे, कौन से बेसिस पे, कि भाई किनके पास जबड़े हैं और किनके पास जबड़े नहीं हैं। यहाँ पर हम ये बात कर रहे थे, ठीक है। तो भाई पहले था एग्नेथा, ठीक है, जहां पर जो जॉ होते हैं यानी कि जो जबड़ा होता है, जबड़ा होता है वो नहीं होता है, ठीक है, ये बात करी थी हमने। कलर दिख रहा है नहीं दिख रहा है, या चेंज कर दें? चलो चेंज कर देते हैं, और ना आप बोलोगे मैम हमको ना नजर नहीं आ रहा है। कौन सा कलर उठा लें फिर कौन सा दिखाई देगा यहाँ पर, चलो ब्लैक ले लेते हैं, ठीक है ना, ब्लैक ले लेते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है भाई, एग्नेथा में क्या होता है, यहाँ पर जबड़ा जो होता है, जबड़े ये क्या है, नहीं होते हैं, ठीक है। हमारा जो जबड़े हैं जिनमें हमारे दांत लगे हुए हैं वो नहीं होते हैं। लेकिन ये जो ग्नाथोस्टोमेटा होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या होता है, बियर जॉ यानी कि जबड़े यहाँ पर मौजूद होते हैं, ठीक है, जबड़े क्या है यहाँ पर मौजूद होते हैं, हम ये बात कर रहे थे, ठीक है। तो अब ये जो एग्नेथा है, हम्म, एग्नेथा यानी कि अनाथोस्टोमेटा, ठीक है। यहाँ क्या है, इसको साइक्लोस्टोमेटा में डिवाइड किया गया है, ठीक है। किसमें डिवाइड किया है? साइक्लोस्टोमेटा में डिवाइड किया है। फिर अगर हम यहाँ पर ग्नैथोस्टोमेटा के बारे में बात करते हैं, जिनको हम नैथोस्टोमेटा बोलते हैं, यहाँ क्या होता है, सुपर क्लास आती है दो, कौन सी आती है? एक आती है पाइसिस, ठीक है, दूसरी क्या आती है, टेट्रापोडा आती है जहां पर, ठीक है, दूसरी क्या आ गई, टेट्रापोडा आ गई, ओके, ठीक है। अब जो पाइसिस होती है इसमें कौन आती है, हमारी मछलियां आती हैं सारी की सारी, ठीक है, जिनमें क्या होते हैं, फिन्स मौजूद होते हैं, ओके, यानी कि जो मछलियों के जो फिन्स होते हैं ना, जो ऐसे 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 करती हैं, वो ऐसे मत समझ लेना कि कि मैडम आप तो चिड़िया उड़ा रही हो, ठीक है। फिर यहाँ जो टेट्रापोडा होते हैं इनके पास क्या होता है भाई, लिम्स होते हैं, यानी कि पैर होते हैं, ठीक है। तो ये दो सुपर क्लास हैं। अब पाइसिस में क्या है भाई, क्लास क्या है, कॉन्ड्रिक्थाइसिस, ठीक है, और दूसरी ऑस्टिक्थिसिस, ठीक है, दो क्लासेस हैं। और टेट्रापोडा में क्या है भाई, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमल्स। अब हमने क्या बात करी थी भाई कि एम्फीबिया क्या होते हैं, एम्फीबिया होते हैं हमारे उभयचर, ठीक है, जो जल और स्थल दोनों पे रहते हैं। लेकिन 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 रेप्टिलिया क्या होते हैं, सरीसृप होते हैं। एव्स क्या होते हैं, पक्षी होते हैं, और मैमल्स क्या होते हैं, स्तनधारी होते हैं, ठीक है। तो ये लास्ट क्लास में हमने बात करी थी, आखिरी में ये देखा था हमने। तो चलो आगे बढ़ लेते हैं और क्या बात करते हैं, कशेरुकी प्राणियों के बारे में बात करते हैं। हम्म तो सबसे पहले हम देख लेते हैं भाई कि इनके जो कुछ कॉमन कैरेक्टर्स या लक्षणों की बात करते हैं। हम्म तो यहाँ पर अगर हम पहला देखेंगे तो पहला बात करते हैं भाई, जो हमने सबसे पहले ऑलरेडी देख लिया कि ये जो क्या है साइक्लोस्टोमेटा, यहाँ पे क्या है, जबड़े नहीं है, ये देखा हमने, ठीक है, कि यहाँ पर जबड़े नहीं है। तो हम यहाँ क्या रखेंगे कि यहाँ पर जो जबड़ा होता है, ठीक है, इसका क्या है, अभाव है, ठीक, जबड़े का अभाव है यहाँ पर, सबसे पहला लक्षण यही है इसका, ठीक है। चलो एक डायग्राम देख लेते हैं भाई, हाँ, कि अगर हम डायग्राम देखें तो यहाँ पे क्या होता है, इस तरीके से इनका मुंह होता है, ये ऐसे करके ना इनका शरीर होता है इस तरीके, मतलब पूरा एकदम से ऐसे नहीं होता है कि आप सोचो एकदम नुकीला सा हो गया है, ठीक है, ऐसा नहीं होता है। अब इसके अंदर क्या होता है ना कि दांत कैसे बनाए इसके, चलो येलो से दिखा देते हैं। इनके दांत ना इस तरीके से फैले हुए होते हैं, बिखरे हुए होते हैं, ऐसे बिखरे हुए दांत होते हैं इनके, ठीक है। ये इनका मुंह है, दूसरे कलर से लिख दें, ये क्या है, मुंह है इनका, ठीक है। ये क्या है, बिखरे हुए दांत हैं, ये बिखरे हुए दांत, ठीक है ना। चलो जी ये भी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दांत बिखरे हुए हैं, यहाँ पर जबड़ों का अभाव है इनके मुंह में, हम्म ठीक है। अब अगर इनके आवाज की बात करें भाई, वेरी गुड, दो नंबर तो मैं खा गई, भूख लग रही है मुझे।
दूसरा, है ना? ठीक है, भूख लग रही है, कोई बात नहीं। चलो आवास की बात करते हैं। आवास मतलब भाई उनका निवास स्थान कहाँ है? तो भाई आवास कहाँ है कि भाई ये हमने क्या बोला कि ये जल में पाए जाते हैं। तो कौन से जल में भाई? समुद्र में, समुद्री जल में। ओफो, क्या हो रहा है आज? ओफ, समुद्री जल, समुद्री जल में। और समुद्री जल भी कैसा? लवणीय जल, ठीक है, लवणीय जल, ठीक है। चलो ठीक है, अब बात करते हैं इनके जनन के बारे में कि भाई ये कैसे जनन करते हैं। अगर जनन को देखें तो ये क्या होते हैं? ये स्वच्छ जल में यानी कि अलवणीय जल में करते हैं। अलवणीय जल यानी कि जो स्वच्छ होता है, ठीक है, स्वच्छ, स्वच्छ जल में क्या करते हैं? जनन करते हैं ये, ठीक है। मतलब सोचो ये रहते तो लवणीय जल में है, लेकिन जनन के लिए कहाँ आते हैं? जनन के लिए ये स्वच्छ जल में आ जाते हैं, है ना। कितने वो हैं, क्या बोलते हैं, मौका परस्त, कि भाई तुम जहां रह रहे हो तुम वहां पे रिप्रोडक्शन नहीं कर रहे हो, उसके लिए तुम्हें स्पेशल जगह चाहिए, है। ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। अब इनके शरीर की बात कर लेते हैं। अगर हम इनके शरीर को देखते हैं, हम्म, तो भाई शरीर इनका कैसा होता है? लंबा होता है। शरीर कैसा है? लंबा होता है, ठीक है। अब इनके शरीर पे क्या होता है भाई, अगर सांस लेनी है इनको तो क्या करेंगे, सांस कैसे लेंगे ये, ठीक है, क्योंकि तो जल में रहते हैं। तो इसका मतलब ये है कि भाई श्वास के लिए इनके पास क्या है, क्लोम छिद्र है, ठीक है, क्या है, क्लोम छिद्र मौजूद है श्वास के लिए, ठीक है। अब ये कितने जोड़े में होते हैं, फटाफट से कमेंट में बताओ पहले तो मुझे कि जो क्लोम छिद्र है ये कितने जोड़े में मिलते हैं, फटाफट से बता दो। हाँ, और जिनको नहीं पता है वो देख लो कि भाई ये मिलते हैं छह से पंद्रह जोड़े में, यानी कि पेयर में मिलते हैं, ठीक है। कहाँ? जल के अंदर करते हैं ये, ठीक है। क्या श्वसन करते हैं? जल के अंदर, जल के अंदर, ठीक है, श्वसन की प्रोसेस होती है, ठीक है। और श्वसन अंग की तरह ये काम करता है क्लोम। कैसा काम कर रहे हैं? श्वसन अंग की तरह, ठीक है, ओके। चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करते हैं भाई युग्मित पंख, युग्मनित पंख की बात करते हैं तो यहाँ पर युग्मनित पंख क्या होते हैं? नहीं होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर इनका अभाव है। ठीक है, युग्मनित पंख क्या होते हैं आप बोलोगे तो बेटा इनको हम फिन्स कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं? फिन्स कहते हैं। अब क्या होता है कि भाई कपाल से लेकर, ठीक है, कपाल से लेकर मेरु रज्जु तक, ठीक है, क्या होता है? ये कोमल संरचना होती है इनकी। क्या होती है? कोमल संरचना होती है। कहाँ लिखे? चलो यहाँ लिख लेते हैं, सेवेंथ पॉइंट हो गया। ठीक है, चलो अगले पेज पे लिखते हैं, चलो छोड़ो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, चलो कौन सा पॉइंट है? सेवन। भाई कपाल जो होता है, यानी ऊपर से लेके, कपाल से लेकर मेरु रज्जु तक, मेरु रज्जु तक क्या होता है भाई? कोमल संरचना होती है। ठीक है, कोमल संरचना, संरचना किससे बनी हुई होती है? हाँ, उपास्थि से बनी हुई होती है। किससे बनी हुई होती है? उपास्थि। ठीक है, उपास्थि से बनी हुई होती है। ठीक है, चलो ठीक है, ये बात हो गई। अब अगर इनके परिसंचरण तंत्र यानी कि हम सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं, क्योंकि सर्कुलेशन तो होगा इनकी बॉडी में, है ना, वरना काम कैसे चलेगा। तो अगर हम परिसंचरण, परिसंचरण, संचरण, संचरण तंत्र की अगर बात करते हैं तो भाई वो कैसा होता है? यहाँ बंद होता है। ठीक है, यानी कि क्लोज होता है। ठीक, यानी कि इनके पास वाहिकाएं मौजूद होती हैं। ठीक है ना, ठीक है, चलो आगे पॉइंट देखते हैं, नाइन्थ पॉइंट। भाई अगर हम इनकी, इन प्राणियों की बात करते हैं, जीव की बात करते हैं कि कैसे होते हैं, ये जो प्राणी होते हैं ये क्या होते हैं? एक लिंगी होते हैं। एक लिंगी यानी कि नर अलग है, मादा अलग है। ठीक है, नर अलग है और मादा अलग है। चलो ठीक है, अब यहाँ पर अगर इनके जनन की बात कर रहे हैं हम, जनन को देखते हैं हम, तो इसका मतलब क्या है भाई? हाँ, जनन भी यहाँ पर हो रहा है। ठीक है, क्योंकि नर और मादा दोनों अलग अलग हैं, तो जनन का क्या सीन होगा यहाँ पे भाई? हाँ, जल्दी से बता दो कमेंट में, जनन का क्या सीन है यहाँ पे, किस तरीके का जनन होगा यहाँ पे? एक लिंगी प्राणी है तो जनन इनका क्या है? बाह्य।
ठीक है, बाह्य होता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो, इस वर्ग के सभी प्राणी कुछ मछलियों के बाह्य परजीवी होते हैं। ठीक है, यानी कि ये क्या करते हैं, उनके शरीर के ऊपर रहते हैं और मजे से ठाट बाट से खाते पीते हैं और आराम करते हैं। श्वसन के लिए छह से पंद्रह जोड़ी क्लोम छिद्र पाए जाते हैं, ये हमने भी बात कर ली थी, है ना। बिना जबड़े का चूषक और वृत्ताकार मुख मिलता है, ये भी हमने बात करी, क्योंकि हम बात ही ये कर रहे हैं कि इनके पास जबड़ा नहीं है और दांत क्या है, बिखरे हुए होते हैं। शल्क और युग्मित पंख नहीं होते हैं। ठीक है, कपाल और मेरुदंड क्या है, उपास्थि से बना है, ये भी हमने बात कर ली है। परिसंचरण तंत्र क्या है, बंद प्रकार का होता है, हमने ये भी देख लिया है, क्लोज टाइप से है ना, क्लोज टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम। समुद्र में मिलते हैं ये, लेकिन जनन के लिए साफ जल में जाते हैं। ये हमने बात करी कि लवणीय जल में रहते हैं, लेकिन जब बात इनके जनन की होती है ये थोड़े से चूजी हो जाते हैं, बोलते हैं नहीं यार लवणीय जल में नहीं, अलवणीय जल में चलते हैं। ठीक है, तो ये साफ जल में चले जाते हैं और जनन के बाद क्या होता है भाई, दुख की बात यह है कि वो मर जाते हैं। जैसे ही जनन की प्रोसेस हुई वो मर गए। ठीक, और लार्वा क्या है, कायांतरण यानी कि मेटामॉर्फोसिस के बाद समुद्र में लौट जाते हैं। ठीक है, ओके। उदाहरण के लिए पेट्रोमाइजोन यानी कि लैम्प्रे और मिक्सिन यानी कि हैगफिश इसका मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं। चलो एक बारी किसको देख लेते हैं, पेट्रामाइजोन। चलो देखें, ओके। तो ये क्या है, देखो पेट्रामाइजोन है ये, ये देखो इस तरीके से दिखता है ये। ठीक है, क्या है ये हमारा पेट्रामाइजोन। देखो इनके पास जबड़े नहीं है ना, दिख रहे हैं आपको, ये देखो ये दांत देखो इनके, देख रहे हो आप, दिख रहा है ना आपको अच्छे तरीके से। ये देखो कैसे, मतलब इन्होंने देखो अपने मुंह से कैसे इसको चिपका लिया है पत्थर को, है ना। ये देखो जबड़े नहीं है तो कैसे लग रहे हैं ये बिना बिना उसके। चलो अगला देखें, तो भाई अगला क्या है हमारे पास, ये देखो अगला है मिक्सिन। ठीक है, यानी कि हैगफिश जो होता है, देखो इनके पास भी जबड़े नहीं है, देख रहे हो तो कैसे कितने अजीब से लग रहे हैं, देखना बिल्कुल इनका मुंह कैसा है, है ना।
चलो ठीक है, ये देख लिया। तो ये दोनों क्या एग्जाम्पल है, साइक्लोस्टोमेटा के एग्जाम्पल है, ठीक। चलो अब हम बात करते हैं नेट, नेथोस्टोमेटा की, यानी कि गनाथोस्टोमेटा के बारे में बात करते हैं। तो भाई यहाँ क्या होता है, हमने ऑलरेडी देख लिया कि यहाँ पर क्या है, जबड़े प्रेजेंट है। हम्म, यहाँ क्या है, जबड़े, यानी कि जॉ क्या है, उपस्थित है, ठीक है, यहाँ पे जबड़े उपस्थित हैं। अब हमने क्या कहा था, ये सुपर क्लास में डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। कौन सी है सुपर क्लास, तो ये देखो दो हैं, ठीक है। पहली क्या है, पहली है आपकी क्वाड्रिक्थिस, ठीक, ओके। और दूसरी क्या है आपकी, टेट्रापोडा, ठीक है। और इसके साथ कौन सी आती है दूसरी, ये तो पहली है, दूसरी क्या थी हमारी, ऑस्ट्रोथिक, ठीक है, ऑस्ट्रोथिस, ठीक है। तो ये क्या है, ये दो में डिवाइड हो गया। इधर क्या था, पाइसिस था, आई पाइसिस तो मैं लिखना भूल ही गई, ठीक है, पिसिस यानी पाइसिस, उफो, ठीक है। और ये क्या है, टेट्रापोडा। हाँ, तो अभी हम किसकी बात करेंगे, अभी हम इनकी बात करेंगे पहले, टेट्रापोडा को हम बाद में लेकर आएंगे, ठीक है। टेट्रापोडा में हमारे क्या आ रहे हैं हमारे पास, हम चलो वो भी बता देती हूँ। टेट्रापोडा में पहला हमारे पास क्या आ रहे थे भाई, एम्फीबियन, एम्फीबियन आएंगे, ठीक है। फिर क्या आएगा हमारे पास, रेप्टाइल आएंगे, ठीक है। फिर क्या आएगा, एव्स आएंगे, और लास्ट में क्या आएगा, मैमल्स आएंगे, ठीक है। लेकिन अभी हम किन की बात कर रहे हैं, अभी हम इस पाइसिस के बारे में बात कर रहे हैं, जहां पर हम ये दोनों देखेंगे पहले, फिर आएंगे हम टेट्रापोडा के ऊपर, ठीक है। पहले एक खत्म कर लेते हैं, तो चलो ग्नाथोस्टोमेटा शुरू करते हैं हम, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पे बात करते हैं। तो अगर इनकी बात करते हैं हम लोग, तो भाई यहाँ पर क्या है, ये सबसे पहले हम बात करेंगे कॉन्ड्रिक्थिस की बात करेंगे, लिख लें कॉन्ड्रिक्थिस, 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 ठीक है। अगर इनकी बात करते हैं तो इनके अगर आवास स्थान को देखें, मतलब रहने की जगह को देखें, तो ये कहाँ मिलते हैं हमको, ये मिलते हैं लवणीय जल में। आवास क्या है इनका, लवणीय जल, ठीक है। चलो ठीक है, अब अगर हम इनके क्या बोलते हैं उसको, क्या कहते हैं, हाँ बॉडी को देखते हैं, फिर मैंने तीन लिख दिया, फिर मैं दो खा गई हूँ, ठीक है। अगर हम इनके शरीर को देखते हैं तो शरीर कैसा है भाई इनका, इनके शरीर पे क्या है, शल्क मौजूद होते हैं, यानी कि स्केल्स होते हैं, ठीक है। क्या है, शल्क, यानी कि स्केल होते हैं, स्केल्स, ठीक है। अब अगर हम इनके श्वसन की बात करते हैं यहाँ पर कि भैया सांस भी तो लेते हैं ये, जब जल में रह रहे हैं तो सांस कैसे लेंगे ये, तो भाई सांस लेने के लिए इनके पास क्या है, इनके पास क्लोम छिद्र है। क्या है, क्लोम छिद्र, ठीक है, ओके। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, एक संरचना होती है जिसको हम ओपरकुलम बोलते हैं, ओपरकुलम बोलते हैं, वो नहीं होता है, नहीं होता है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? हाँ ठीक है जी। फिर अगर हम बात करते हैं, क्या बात करते हैं इसके बाद हम, कि भाई एक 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 वो होता है, एक और संरचना होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, वायु कोश, वायु कोश, ठीक है। और इसको वायु आशय भी बोलते हैं, ठीक है। कोश बोलो आशय बोलो, दोनों चीजें अगर आती है तो कंफ्यूजन मत रखना कि क्या अलग अलग है ये, ठीक है। यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, एयर ब्लैडर, एयर ब्लैडर। अब यहाँ पर ये जो वायु कोश होता है ना, ये भी एब्सेंट होता है, यानी कि ये नहीं होता है, नहीं होता है, ठीक है। और यहाँ पर अब अगला पॉइंट देखें, अगर हम अगले पॉइंट की बात करते हैं तो अगला पॉइंट हमारा आता है अगर हम इसके परिसंचरण तंत्र की बात करते हैं, यानी कि जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है उसकी बात करते हैं। परिसंचरण, संचरण तंत्र की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है भाई, यहाँ पर परिसंचरण तंत्र कहता, कैसा होता है, एक पथीय, वन वे होता है, एक पथीय होता है, वन वे, ठीक है। अब परिसंचरण तंत्र है तो इसका मतलब इसके पास दिल भी होगा, है ना। सिंपल सी चीज है, बिना दिल के कैसे रहेंगे ये, दिल नहीं है तो मर जाएंगे। तो अगर इनके हृदय की हम बात करते हैं, अगले पेज पे देखिए, ये चलो ये तो यहीं लिख लेते हैं हम। अगर हम इनके हृदय की बात करते हैं तो इनका हृदय कैसा है, द्विकक्षीय होता है, द्विकक्षीय, यानी कि टू चैम्बर्ड, टू चैम्बर्ड होता है। कौन कौन से होते हैं भाई, एक अलिंद होता है, ठीक है, एक अलिंद और एक क्या हो रहा है, निलय।
ठीक है, तो ये इसका क्या है, द्विकक्षीय है, ठीक है, यानी कि टू चैम्बर्ड हार्ट है इसका। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ पॉइंट की तरफ आते हैं। सेवेंथ पॉइंट अगर देखते हैं भाई तो हम क्या बात करते हैं, हम बात करते हैं इनके दांतों के बारे में। हाँ, अगर हम दांत देखते हैं इनके, ठीक है, कि दांत और जो जबड़े होते हैं, दांत और जबड़े, अगर इनको देखते हैं हम यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या होता है भाई, अरे जबड़े, यहाँ पर होता है पट, पटव, पटव शूल युक्त, शूल युक्त, अरे भाई इतना ऊपर तो मुझे भी नहीं दिख रहा कि मैं क्या लिख रही हूँ, शूल युक्त, पट्ट शूल युक्त यानी कि मुड़े हुए, मुड़े हुए, ठीक है, होते हैं दांत। दिखाया था ना कैसे टेढ़े मेढ़े से होते हैं, बिखरे बिखरे से। हाँ ठीक है जी, एट्थ पॉइंट पर आते हैं। अब अगर हम इनके शरीर की बात करते हैं कि ये प्राणी कैसे होते हैं, क्योंकि ये तो हमें जानना जरूरी है, तो ये प्राणी कैसे होते हैं भाई, एक लिंगी होते हैं, एक लिंगी प्राणी होते हैं ये। एक लिंगी का मतलब क्या हुआ भाई कि नर अलग है और मादा अलग है। हाँ, कि नर अलग है मादा अलग है, ठीक है। और जो नर का क्या है, जो नर का मैथुन भाग होता है, ठीक है, वो क्या होता है नर में, नर में ये भाग प्रेजेंट होता है क्लास पर, ठीक है, ओके। चलो अब किसकी बात करते हैं भाई, अब हम देखते हैं कि इनमें निषेचन कैसा होता है। जब हम यहाँ निषेचन की बात करते हैं, ठीक है, तो यहाँ निषेचन को अगर हम देखते हैं तो निषेचन को देखेंगे तो निषेचन कैसा होता है, यहाँ पे आंतरिक निषेचन पाया जाता है, ठीक है, आंतरिक निषेचन पाया जाता है, ठीक, पाया जाता है, ठीक है। चलो ओके, ये भी क्लियर हो गया हमको कि भाई आंतरिक निषेचन मतलब इंटरनल फर्टिलाइजेशन, इंटरनल फर्टिलाइजेशन क्या होता है कि भाई जहां पर जो है फर्टिलाइजेशन एक मादा के शरीर के अंदर होता है, हम्म, उसको क्या बोलते हैं हम? आंतरिक निषेचन या फिर इंटरनल फर्टिलाइजेशन। और जो औरत के शरीर से मतलब मादा के शरीर से बाहर होता है उसको एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और बाह्य निषेचन बोलते हैं। हम्म, ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। फिर हम बात करते हैं भाई जब इनमें निषेचन हो रहा है तो इनमें बच्चे किस तरीके के होते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अंडज, अंडज यानी कि ओवी पैरस, ठीक है, ओवी पैरस, या फिर दूसरा क्या होता है अंड, दूसरा होता है अंड जराया, अंड जरायुज, अंड जरायुज मतलब ओवो वीवी पैरस होते हैं ये, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एक और चीज आती है भाई कि ये किस तरीके के प्राणी होते हैं, किस तरीके के जीव होते हैं। तो ये क्या होते हैं, ये होते हैं भाई असमतापी, असमतापी प्राणी होते हैं, ये असमतापी जीव होते हैं, ठीक है। यानी कि ये क्या करते हैं भाई, अपना टेम्परेचर रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। हम्म, ठीक है, चलो जी मान गए हम। अब इसका एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं तो मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल इसका क्या आता है भाई, हम्म, अगर हम एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एग्जाम्पल क्या है इसका, स्कॉलिडॉन ले सकते हैं हम। हम्म, स्कॉलिडॉन हो गया। दूसरा क्या हो गया, ट्राइगॉन हो सकता है, ट्राइगॉन हो गया, चलो ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और चीज आती है कि भाई ये जो प्राणी होते हैं ये कैसे होते हैं, जरायुज होते हैं। ये प्राणी कैसे हैं, ज-, जरायुज, जरायुज प्राणी होते हैं। मतलब कि क्या करते हैं, जरायुज का मतलब ये संतति बनाते हैं, सीधे सीधे क्या बनाते हैं, संतति बनाते हैं ये, ठीक है। ये डायरेक्ट क्या बनाएंगे, संतति, इसीलिए क्या है ये जरायुज प्राणी होते हैं। क्लियर यहाँ तक सबको, है ना? चलो जी ठीक है। मैंने आपसे पहले भी कहा है कि भाई जब बैठा करो तो कॉपी पेंसिल लेकर बैठा करो ताकि आपको चीजें जल्दी जल्दी समझ में आती रहे। और जिस तरीके से ये मेन पॉइंट लिखवाती हूँ फटाफट से नोट करते जाओ। इससे क्या होगा, एक तो आपको लिखने की आदत बनेगी, दूसरा क्या होगा कि भाई जो लंबी लंबी लाइनों में लिखा हुआ होता है वो क्या होता है, एक शॉर्ट फॉर्म में आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। और आपको इतना सारा लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कहाँ ढूंढू कहाँ ढूंढू कहाँ लिखा है। हम्म, चलो अब थोड़ा सा देख लेते हैं भाई कि इसके प्रमुख लक्षण क्या हैं। तो भाई इस वर्ग के अंतर्गत उपास्थित मछलियां यानी कार्टिलेजिनस फिशेस आती हैं, ठीक है। इनका अंतः कंकाल उपास्थि से बना हुआ होता है। हम्म, ठीक है। अब धारा रेखित तर्कु रूपी शरीर इनका सिर, धड़ तथा पूंछ में बटा हुआ होता है, ठीक है। पूंछ हेट्रोसर्कल प्रकार की होती है इनकी, ठीक है। बाह्य कंकाल प्लेकॉइड शल्को यानी कि प्लेकॉइड स्केल से बना हुआ होता है। जो बाहर का मतलब इनका कंकाल मतलब बाहर से जो इनकी बॉडी होती है ना वो। श्वसन हेतु क्लोम दरारों पर ओपरकुलम प्रेजेंट है, ये भी मैंने बताया था कि वहां पर क्या है, ओपरकुलम नहीं पाया जाता है, ठीक है, ये हमने बात करी थी। वायु आशय यानी कि एयर ब्लैडर, ठीक है, वायु आशय या फिर क्या बोला था, वायु कोश भी बोल सकते हैं, और फेफड़े नहीं होते हैं इनमें, ठीक। हृदय द्विकक्षीय होता है इनका, एक अलिंद तथा एक निलय होता है, ठीक है। परिसंचरण एक पथीय यानी कि सिंगल सर्कुलेशन होता है इनमें, सिंगल सर्कुलेशन, ठीक है, डबल सर्कुलेशन नहीं होता, सिंगल सर्कुलेशन होता है। ये क्या होते हैं, अनियत तापी, यानी कि इसको हमने दूसरे के असमतापी बोला था हमने इसको, ठीक है, कि असमतापी होते हैं। ये अपना जो टेम्परेचर है बॉडी का वो रेगुलेट नहीं कर पाते हैं बाहर के एनवायरनमेंट के हिसाब से। जबड़े तथा दांत पाए जाते हैं, ठीक है। हम्म, चलो ये एक लिंगी होते हैं, हमने बात करी थी कि नर और मादा क्या होते हैं इनके शरीर में अलग अलग होते हैं। नर में मैथुन अंग क्लैस्पर होता है, ये भी मैंने बताया था, क्लैस्पर इनमें क्या होता है, नर में होता है, ठीक है। निषेचन आंतरिक होता है, ये भी हमने बात करी थी, इंटरनल फर्टिलाइजेशन पाया जाता है इनमें। ये अंडस, ठीक है, ओविपेरस या अंड जराय, जरायुज होते हैं, ठीक है, यानी कि ओवी विविपेरस होते हैं, ठीक। एग्जाम्पल क्या है, स्कोलिडॉन, ठीक है, प्रिस्टिस, ट्राइगॉन, टॉर्पेडो, ये क्या है, इसके मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल्स पाए जाते हैं, ठीक। चलो देख लो ये क्या है अपना टॉर्पेडो। उफ, फिर से यहां से एग्जिट करना पड़ेगा। ये देखो टॉर्पेडो है, कैसी लग रही है ना ये, ये आपकी टॉर्पेडो है, ठीक है।
ओके चलो, ये टॉर्पीडो हो गई आपकी। एक ही एग्जाम्पल दिखाया यहाँ पे हमने, ठीक है। टॉर्पीडो के साथ साथ स्कॉलिडॉन भी है, प्रिस्टिस भी है, ठीक है, और ट्राइगॉन भी है। मछलियां हैं जिनको आप खा सकते हो, ये खाने पीने वाली मछलियां हैं, ठीक है। ये जो इससे पहला वाला हमने पढ़ा था वो क्या था कि भाई वो हमको खाती थी, ठीक है, वो ऐसी मछलियां थी वेल फिश वगैरह, शार्क, वो बड़ी बड़ी जो हमको खा सकती हैं। लेकिन ये जो ऑस्ट्रिक्थिस है ये क्या है, इनको हम खाते हैं, ठीक है। दोनों में डिफरेंस है, देखो नेचर ना हर एक चीज को बैलेंस करके चलती है, वो हमको खा सकती है और हम इनको खा सकते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ाते हैं क्लास को और बात करते हैं सबसे पहले भाई इनका आवास, ठीक है, इनका रहने की जगह कौन सी है। अगर हम आवास की बात करते हैं, आवास को देखते हैं तो नंबर वन पे इनका आवास आता है। तो आवास कहाँ है भाई, लवणीय जल में है, ठीक है, लवणीय जल एज वेल एज ये हमको कहाँ मिलती है, अलवणीय जल में भी मिल जाती है, अलवणीय जल दोनों में मिलती है, ठीक है। अब अगर आप एक मछली के शरीर को देखोगे, ठीक है, अगर आप इसके शरीर को देखते हो तो शरीर पे क्या है इसके, इसके शरीर पे देखो कैसा है, धारीदार शरीर है, ठीक है, दिख रही है धारी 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 दिख रही है ना, तो कैसा शरीर है, धारीदार, धारी आ, धारी रेखीय भी बोल सकते हैं, धारी रेखीय, ठीक है, इसका शरीर होता है। अब इसके अंतः कंकाल की बात करते हैं, यानी कि एंडोस्केलेटन की अगर हम बात करते हैं तो अंतः कंकाल एंडोस्केलेटन की अगर हम बात करते हैं तो कैसा है, वही किससे बना हुआ होता है, अस्थि से बना हुआ होता है, ठीक है, अस्थि से बना हुआ होता है। चलो ठीक है, अब क्या आता है नेक्स्ट पॉइंट भाई हमारे पास कि ठीक है इनका शरीर बना हुआ है, लेकिन भाई ये सांस भी तो लेते होंगे, जब पानी के अंदर रह रहे हैं तो बिना बिना सांस लिए तो जी नहीं सकते ना, तो कैसे सांस लेते होंगे, तो श्वास के लिए क्या है इनके पास भाई, क्लोम छिद्र मौजूद है, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये फोर के पेयर में होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि चार जोड़े में, ठीक है। और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर इन क्लोम छिद्रों में एक स्ट्रक्चर होता है ओपरकुलम, ठीक है, ओपरकुलम यहाँ पे एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ये उससे ढके हुए होते हैं, ढके, गलत लिख दिया, ढके हुए होते हैं, ठीक है। चलो अब अगर इनके वायु कोश के बारे में हम बात करते हैं, अगर हम देखें भाई वायु कोश नाम की भी कोई चीज है यहाँ पर, वायु कोश को देखते हैं अगर यहाँ पर हम, तो वायु कोश क्या है भाई, एयर ब्लैडर जिसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एयर ब्लैडर, एयर ब्लैडर, ठीक है, अगर हम बात एयर ब्लैडर की करते हैं तो वो क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं, यानी कि प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, क्या है वो, प्रेजेंट है, उपस्थित। हम्म, अब क्या होता है भाई, इनका शरीर क्या होता है, हल्का होता है, हम जानते हैं। ये जो वायु कोश है, ठीक है, इसके वजह से क्या है, शरीर हल्का होता है, शरीर हल्का होता है। ठीक है, इस हल्के होने की वजह से क्या होता है कि ये तैरते रहते हैं। अगर ये एक जगह भी रहेंगी ना तो ऐसे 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 करके ना एक जगह रहेंगी तो भी वो तैरती रहेंगी, नीचे डूबेंगी नहीं। ठीक है, तो ये क्या करेंगे, तैरते रहते हैं, तैरते रहते हैं, डूबते नहीं है ये। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं कि देखो भाई लवणीय जल में भी है और अलवणीय जल में भी है ये। ठीक है, उसके बाद भाई शरीर कैसा है, धारी धारी रेखीय वाला इनका शरीर होता है। अंतः कंकाल इनका अस्थि से बना हुआ है। क्लोम क्षेत्र जो है चार जोड़े में मौजूद है और एक स्ट्रक्चर होता है ओपरकुलम, उससे ढके हुए होते हैं। ठीक है, वायु कोश यानी कि एयर ब्लैडर यहाँ पर प्रेजेंट होता है और इनका शरीर कैसा हल्का होता है, जिसकी वजह से ये डूबते नहीं है, तैरते रहते हैं अगर ये खड़े भी रहेंगे तो। हम्म, क्लियर यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं। अब इनके दिल की बात करते हैं। चलो दिल की बात करते हैं तो हम क्या रेड कलर उठाएंगे, हृदय। अगर हम इनके हृदय की बात करते हैं तो इनका हृदय कैसे होता है, दो कोष्ठकीय होता है, मतलब दो कोष्ठ उसमें मौजूद होते हैं, यानी कि टू चैम्बर्ड, टू चैम्बर्ड होता है ये। ठीक है, कौन कौन से होते हैं, अलिंद और, पहला क्या हो गया इसमें, अलिंद, और दूसरा क्या हो गया भाई, निलय। ठीक है, ये हो गया। यहां तक समझ में आया? हाँ ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगला उठाते हैं हम सेवेंथ पार्ट। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, इसके सेवेंथ पार्ट में हम देखेंगे ये क्या होता है, असमतापी होते हैं। क्या होते हैं ये, असमतापी। असमतापी मतलब ये क्या करते हैं, एनवायरनमेंट के हिसाब से, अगर हम एनवायरनमेंट की बात करते हैं, इसके पास पड़ोस की बात करते हैं, एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने बॉडी टेम्परेचर को, जो इनका बॉडी टेम्परेचर होता है उसको मेंटेन नहीं कर पाते हैं, या फिर कह सकते हैं रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। ठीक है, रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। ठीक, चलो अब यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात आती है, जब हम शरीर की ही बात कर रहे हैं भाई इसकी, तो इसके शरीर पे क्या होता है देख लेते हैं, शरीर इसका। ठीक है, तो इसके शरीर पर क्या होते हैं, स्केल्स मौजूद होते हैं। ठीक है, स्केल्स, स्केल्स यानी कि शल्क होते हैं।
ठीक है, ओके जी। अब अगर हम बात करते हैं कैसे प्राणी होते हैं, तो हम देखते हैं कि ये एक लिंगी होते हैं, यानी कि यूनिसेक्सुअल होते हैं ये प्राणी। ठीक है, कि इसमें नर अलग है और मादा अलग है। ठीक है, देखो शरीर पे इनके स्केल्स कैसे होते हैं कि भाई मैं यहाँ पे चलो एक फिश बना के दिखा देती हूँ। ये क्या है, ये एक फिश है। ठीक है, ये इस तरीके से देखा, ये एक स्ट्रक्चर मौजूद होता है। लो स्माइल कर रही है ये, है ना, ऐसे स्ट्रक्चर होता है ना इसका। तो ये क्या है, ये है हमारे शल्क यानी कि स्केल्स। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म ओके, अगला पॉइंट लेके अगर हम चलते हैं तो भाई हमने क्या बोला कि एक लिंगी है, नर और मादा अलग अलग है। ठीक, अब अगर इनके निषेचन की यहाँ पे बात करते हैं तो भाई नर और मादा है तो निषेचन भी तो करेंगे ना ये। तो अगर इनके निषेचन की बात करते हैं हम, तो निषेचन कहाँ होता है इनका, बाहर होता है, यानी कि यहाँ पर बाह्य निषेचन मौजूद होता है। ठीक है, बाह्य निषेचन मौजूद होता है यहाँ पर। बाह्य निषेचन का मतलब कि भाई ये क्या करते हैं, अगर ये क्या है, ये पानी है, तो ये मछली यहाँ पे क्या करेगी, अंडे दे देगी। फिर यहाँ जो मेल होगा वो क्या करेगा, इस इस पे आके अपने क्या करेगा, गैमेट छोड़ देगा। तो यहाँ पे इनका क्या हो जाएगा, संलयन हो जाएगा, और संलयन होने के बाद क्या होगा भाई, बच्चा हो जाएगा। ठीक है, चलो ओके। हम्म, इसके बाद आपका नेक्स्ट पॉइंट उठाते हैं हम भाई। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या देखते हैं भाई, परिवर्धन यहाँ देखने को मिलेगा, परिवर्धन। ठीक है, तो परिवर्धन कैसा देखने को मिलता है भाई, यहाँ पे प्रत्यक्ष रूप का मिलता है। ठीक है, प्रत्यक्ष रूप का। क्यों? क्योंकि ये क्या होते हैं, ये अंडज होते हैं। ठीक है, ये क्या है, अंडज होते हैं। ठीक है, यानी कि ओविपेरस होते हैं। ठीक है, चलो ठीक है, ओके, अब यहां तक हो गया है। ठीक है, तो ये हमारे वर्ग ऑस्टिक्थिस के बारे में इतना था। ठीक है, चलो अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि भाई ये क्या कहना चाह रहा है हमसे। ये हमसे बोल रहा है कि इस वर्ग की मछलियां लवणीय और अलवणीय दोनों प्रकार के जल में पाई जाती हैं। ठीक है, दोनों प्रकार का होता है। अंतः कंकाल अस्थिल होता है। ठीक है, अस्थि से बना हुआ होता है। ठीक, शरीर धारा रेखित होता है कि इनके शरीर पे क्या होता है, धारें ऐसे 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 करके धारियां होती हैं। जिन्होंने मछली खाई होगी, देखी होगी करीब से, उनको बहुत अच्छे से मालूम होगा। हम्म, मुख्य अधिकांशतः अग्र सिरे के अंत में होता है। मुख जो होता है इनका अग्र सिरे, यानी कि जो आगे होता है। मछली कैसी होती है, यही तो होती है ऐसे करके, हमने क्या बात करी कि भाई इन पे लाइंस भी होती हैं, किसी किसी मछली पे ऐसे ऐसे करके होती हैं, किसी पे ऐसे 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 करके होती हैं, ठीक है, लेकिन स्केल्स सभी पे होते हैं, ठीक है। यहाँ पे इनके गिल्स हो जाएंगे ऐसे करके, ये गिल्स यहाँ आ जाते हैं, ठीक है। तो इनका शरीर कैसा है देखो, धारा रेखित होता है और मुख का है अधिकांशतः आगे है, ये रहा, ठीक है, ये रहा मुख, ओके। अब चार जोड़ी क्लोम छिद्र दोनों ओर प्रच्छन्न यानी कि ओपरकुलम से ढके हुए होते हैं, ओपरकुलम से ये क्या होते हैं, ढके हुए होते हैं। त्वचा साइक्सोइड टीनोइड शल्क से ढकी रहती है, ठीक है, शल्क यानी कि स्केल से ढकी रहती है। इनमें वायु कोश क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं, यानी कि एयर ब्लैडर यहाँ पर मौजूद होते हैं, ठीक, जो उत्प्लावन में सहायक करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हृदय हमने क्या बोला, दो प्रकोष्ठक होता है, यानी कि टू चैम्बर्ड इनका हार्ट होता है, एक अलिंद होता है, एक निलय होता है, ठीक है। हम्म, ये सभी असमतापी होते हैं, यानी कि अपना जो बॉडी टेम्परेचर है इनका, बॉडी टेम्परेचर जो है, शरीर का तापमान, ये क्या है, रेगुलेट नहीं कर पाते हैं, रेगुलेट नहीं कर पाते हैं, ठीक है, ओके जी। नर और मादा दोनों अलग अलग होते हैं, तभी हमने बात करी थी ये क्या होते हैं, एक लिंगी होते हैं, ये एक लिंगी जीव होते हैं ये, ठीक है, ओके, ठीक है। अधिकांशतः अंडज होते हैं, ये भी हमने बात करी, ठीक। निषेचन प्राय बाहर होता है, बाहर ही होता है, क्योंकि मछली क्या करती है, अपने जो उसके क्या होते हैं, अंडे होते हैं, उसको पानी में वहां पे रिलीज कर देती है, ठीक है, ठीक है। और परिवर्तन यहाँ पे प्रत्यक्ष होता है, क्यों होता है भाई, क्योंकि हमने बात करी थी यहाँ पे हमको जो लार्वा की अवस्था है, क्या है यहाँ पर, लार्वा की अवस्था, लार्वा अवस्था देखने को नहीं मिलती है, ठीक है। यहाँ पर लार्वा अवस्था क्या है, हमको देखने को नहीं मिल रही है, इसी वजह से यहाँ पर प्रत्यक्ष है परिवर्तन, ठीक है। अगर ये लार्वा अवस्था यहाँ पर देखने को मिलती तो यहाँ क्या होता, अप्रत्यक्ष परिवर्तन होता, ठीक है, इनडायरेक्टली। यहाँ क्या है, प्रत्यक्ष है, इसका मतलब ये लार्वा अवस्था यहाँ पर मौजूद नहीं है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर सबको, कोई डाउट नहीं है ना? होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि इतने इजी सिंपल तरीके से अगर आपको समझाया जा रहा है, उसके बाद भी अगर डाउट होगा तो कुछ नहीं कर सकते, है ना, क्या कर सकते हैं। इसीलिए तो बोलती हूँ कॉपी पेन लेके साथ में बैठा करो। कॉपी पेन लेके साथ में बैठोगे तो क्या होगा, जिस तरीके से ये आपको नोट्स इस तरीके से बना के दिए जाते हैं, ये हेल्पफुल रहते हैं इसीलिए, ठीक है, इसीलिए हेल्पफुल रहते हैं कि भाई एक शॉर्ट फॉर्म में सारी चीजें आपके पास रहेंगी। हम किसी भी चीज की शॉर्ट फॉर्म क्यों बनाते हैं, उसको इजीली याद रखने के लिए। जब आप पीरियडिक टेबल याद करते हो तो वहां भी क्या करते हो, जो शॉर्ट फॉर्म बना लेते हो ना सारे एलिमेंट्स को याद करने के लिए, क्यों बनाते हो? ताकि वो याद रहे। ये फ्लो चार्ट क्यों होते हैं? इसीलिए होते हैं ताकि आपको याद रहे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, उदाहरण क्या है इसका? समुद्री एक्सोसिटस यानी कि उड़न मछली, हिपोकैम्पस यानी कि समुद्री घोड़ा, ठीक है, अलवणीय लेबियो यानी कि रोहू सबसे कॉमनली जो पाई जाती है, हम्म, कतला, क्लैरियस यानी कि मांगूर, एक्सोरियम बेटा, ठीक है, फाइटिंग फिश जो होती है, पेट्रोपाइसम, ठीक है, पेट्रोफाइलम, सॉरी पेट्रोफाइलम, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो यहां तक हमने किया है भाई अपना क्या कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे देखो, आजा आ जाओ आ जाओ, कहाँ चले गए तुम? यहाँ पे आते हैं, ठीक है, यहाँ पर आ गए हम। हमने यहाँ पर क्या कंप्लीट कर लिया है? यहाँ पर हमने अपना ये वाला जो पार्ट था यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। अब हम आगे क्या पढ़ने जा रहे हैं? टेट्रापोडा को लेंगे हम आगे, यानी कि सबसे पहले टेट्रापोडा में हम किसकी बात करेंगे? एम्फीबिया की बात करेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले हम किसके बारे में बात करने जा रहे हैं? एम्फीबिया के बाद बारे में, ठीक है। चलो जी, तो ये आ गया हमारा एम्फीबिया, ठीक है। अब एम्फीबिया क्या है? ये एक ग्रीक वर्ड से लिया हुआ शब्द है, ठीक है। कहां से लिया है ये? ग्रीक से, ग्रीक शब्द है ये, ठीक है। ग्रीक में क्या होता है? एम्फी का मतलब क्या है यहाँ पर? अगर हम एम्फी लेते हैं, ठीक है, एम्फी, तो इस एम्फी का मतलब क्या है? दो, ठीक है, दो, ठीक। और बायोस का मतलब क्या है? इसका मतलब है जीवन, यानी कि अगर हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो इसका मतलब आ गया दो जीवन, ठीक है, दो जीवन। अब दो जीवन का मतलब क्या हुआ भाई कि दो जीवन यानी कि ये मरते नहीं है क्या? है? जल्दी जल्दी कमेंट में मुझे बताओ कि दो जीवन का मतलब यहाँ पर क्या है, बता दो फटाफट से कि भाई दो जीवन का मतलब क्या हुआ यहाँ पर। तो अगर मैं कहूं यहाँ पर दो जीवन का मतलब है कि भाई यहाँ पर अगर आवास के बारे में हम देखते हैं, ठीक है, आवास के बारे में देखते हैं तो ये क्या होते हैं? जल और स्थल दोनों में रह सकते हैं, ठीक है, दोनों में जीवित रह सकते हैं, जल में भी और स्थल में भी, दोनों में इनका जीवन है, ठीक है, जल और स्थल दोनों में इनका जीवन है, इसीलिए दो जीवन है यहाँ पर, ठीक है। ओके चलो, अगला देखते हैं। अब अगला क्या बात करें कि भाई यहाँ पर क्या होता है, इनके पास दो जोड़ी पैर मौजूद होते हैं। अगर इनके पैरों की बात करें तो दो जोड़ी पैर होते हैं, ठीक है, यहाँ पर दो जोड़ी पैर होते हैं। चलो इनके पास दो जोड़ी पैर हो गए हैं। अगर अब इनकी स्किन के बारे में हम बात करते हैं, भाई इनके थोड़ा सा त्वचा को भी देख लेते हैं ना, आ जाओ इनकी स्किन को देखते हैं तो स्किन कैसी होती है, इनकी नम होती है, ठीक है, नम आ, नम और क्या लसलसी, लस लसी, ठीक है, क्या होती है, त्वचा, ठीक है। और ये क्या होती है, ये जो त्वचा होती है ये शल्क रहित होती है, शल्क रहित होती है। मतलब अगर आप मेढक के मेढक का एग्जाम्पल देखो, ठीक है, हम सभी ने मेढक बहुत इजीली देखा है, तो मेढक की जो स्किन होती है, मुझे बताओ कि आपने उसके ऊपर स्केल्स देखे हैं, शल्क देखे हैं, बता दो फटाफट से, जल्दी बता दो, देखे आपने? हाँ नहीं देखे ना, ठीक है। और मेढक की स्किन कैसी होती है, थोड़ी सी अजीब सी ना, मतलब कैसी होती है उस पे अजीब सी स्किन होती है, लसलसी टाइप की, अजीब सी, ठीक है। तो उसके ऊपर और बहुत सॉफ्ट भी होती है। तो ये तीनों चीजें हमने मेढक के एग्जाम्पल में देख ली। हम्म चलो अब क्या बात करते हैं भाई, अब इनकी अगर हम आंखों के बारे में बात करें, आंखें तो सभी की बहुत सुंदर होती है, हाँ, तो अगर आंखों की बात करते हैं हम, तो भाई इनकी आंखों में क्या होती है, पलकें मौजूद होती हैं, पलकें होती हैं, ठीक है, क्या होती है, पलकें होती हैं, जैसे हमारे होती हैं, तो मेढक की भी क्या होती है, पलकें होती हैं। चलो ठीक है, ओके। अब क्या होता है कि भाई आंखों के पीछे ना, अगर हम यहीं की बात कर रहे हैं तो आंखों के पीछे क्या होता है भाई, एक छिद्र जैसी संरचना होती है, छिद्र जैसी संरचना, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, बाह्य कर्ण, इसको क्या बोलेंगे हम, बाह्य कर्ण पटल, ठीक है। ये क्या होती है, एक जोड़ी आंखों के पीछे, मतलब ये आंखों के पीछे नहीं, यहाँ साइडों में, इधर पीछे की तरफ ये, ठीक है, ये आंख है ना, तो इसके इधर कहीं साइड में, अंदर के पीछे नहीं बात कर रहे कि हमारी आंखों के अंदर के आंखों के पीछे रेटिना, नहीं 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 भाई, हम इसके पड़ोस की बात कर रहे हैं। हमारी आंखों के पीछे क्या है, कान है। तो क्या आपको कान नजर आ रहे हैं, दिख रहे हैं कान? नहीं दिख रहे ना। तो यहाँ क्या होता है संरचना, आंखों के पीछे की तरफ इनके एक जोड़ी क्या होता है, बाह्य कर्ण पटल, पटल होता है, ठीक है, कानों जैसी संरचना मौजूद होती है, ठीक है। चलो अब यहाँ बात करते हैं भाई इसकी आंतरिक संरचना के बारे में बात करते हैं। चलो नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। आह, देखो कितना खूबसूरत सा मेंढक है। अगर हम इसकी कौन सा नंबर है, सिक्स, आंतरिक संरचना, आंतरिक संरचना के बारे में अगर हम देखते हैं तो क्या देखेंगे हम यहाँ पर कि यहाँ पर दो भाग होते हैं, दो भाग होते हैं, ठीक है। कौन से होते हैं? सिर और धड़, ठीक है। पहला हो गया सिर, दूसरा क्या हो गया? धड़, ठीक है। और धड़ में क्या होता है? दो जोड़ी पैर होते हैं धड़ में, दो जोड़ी पैर होते हैं, ठीक है। ओके, शरीर में ये हो गया हम, अरे आंतरिक संरचना नहीं थी ये, बाह्य संरचना थी, बाह्य संरचना, ठीक है। तो दो भागों में डिवाइड होता है। देखो यहाँ पे दिख रहा है आपको दो भाग है, एक तो ये मुंह वाला पोर्शन हो गया, ठीक है, और आगे ये जो सिर वाला पोर्शन है, दूसरा ये इसका ये वाला पोर्शन हो गया, जिसमें क्या है, दो पैर है, दो जोड़ी पैर है, दो पैर नहीं है, दो जोड़ी पैर है। एक हिस्सा ये हो गया और एक हिस्सा ये वाला हो गया, दो हिस्से में, ठीक है। चलो अब बात करेंगे हम इसके आंतरिक संरचना की। अगर हम बात कर लेते हैं अब आंतरिक संरचना, ठीक है, तो अगर हम आंतरिक संरचना को देखते हैं तो इनके पास क्या है, तंत्र मौजूद होते हैं। तंत्र कैसे भाई, इनके पास पाचन तंत्र है, ठीक है, इनके पास क्या है, जनन तंत्र है, जनन तंत्र। फिर क्या बोल सकते हैं, मूत्राशय या फिर इसको उत्सर्जन तंत्र बोल सकते हैं हम, हम्म? उत्सर्जन तंत्र, ठीक है। चलो अब यहाँ पर एक स्पेशल क्या होता है, संरचना होती है, ठीक है, स्पेशल संरचना होती है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, अपस्कर बोलते हैं, ठीक है। क्या बोला हमने उसको, अपस्कर, ठीक है। ये क्या करती है भाई, ये मल द्वार होता है, ठीक है, ओके। चलो ठीक है, यहां तक क्लियर सबको, है ना। आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या है। फिर कुछ उभयचर ऐसे होते हैं भाई कि जिनमें क्या होती है, पूंछ भी होती है। आजा, कुछ उभयचर जो होते हैं इनमें पूंछ भी होती है। अभी तक हमने क्या बोला कि सिर और नीचे क्या है, धड़, दो पार्ट है, लेकिन कुछ क्या है, कुछ में पूंछ भी है, ठीक है। तो हम यहाँ बोलेंगे भाई कि कुछ उभयचर में क्या होती है, पूंछ भी होती है, पूंछ भी होती है। देखो है ना, पूंछ है ना कुछ में, है ना, दिख रही है पूंछ? देखो इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, पर यहाँ देखो कुछ में पूंछ है, ठीक है। चलो अब अगर इनके श्वसन अंग की हम बात करते हैं, ठीक है भाई, अब जिंदा रहने के लिए सांस तो लेनी पड़ेगी ना। हम्म, तो अगर श्वसन अंग की बात करते हैं, क्या लिख रही हूं मैं, श्वसन अंग, तो श्वसन के लिए यहाँ पर क्या मौजूद है भाई, क्लोम मौजूद है, ठीक है, क्लोम है यहाँ पर, ठीक है। क्लोम कब, जब ये जल में होते हैं, ठीक है, क्लोम कब होते हैं, जब ये जल में होते हैं। और फुस फुसफुस, ठीक है, फुसफुसे जब ये स्थल में होते हैं, फुसफुसे यानी कि जो इनका लंग होता है, ठीक है। और इसके साथ साथ ये स्किन से भी करते हैं, इसके साथ साथ ये त्वचा, त्वचा से भी करते हैं क्योंकि वो नम होती है, तो त्वचा से भी क्या है, स्वच्छ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर यहाँ तक? अब यहाँ पर भाई ये क्या होते हैं, ये भी असमतापी होते हैं, जैसे कि हमने ऑलरेडी बात करी है कि असमतापी होते हैं। असमतापी सिर्फ और सिर्फ बरसात में निकलते हैं ये, ठीक है। अभी बरसात का मौसम था तो हर जगह मेंढक टर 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 करते हुए आपको हर जगह दिखे होंगे, ठीक है। हम्म, अब यहाँ पर आता है इंटरेस्टिंग सा पॉइंट कि भाई इनके हृदय के बारे में अगर हम बात करते हैं, इनके दिल के बारे में बात करते हैं, तो इनका हृदय कैसा होता है, तीन कोष्ठीय होता है, यानी कि थ्री चैम्बर्ड होता है, तीन कोष्ठीय यानी कि थ्री चैम्बर्ड होता है, ठीक है। इसका मतलब दो नील, दो क्या होते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हो गए दो अलिंद और एक निलय, ठीक है, ये हो गया। चलो एक काम करते हैं, इसकी, इसका, इसका, इसका दिल का स्ट्रक्चर देख लेते हैं, ठीक है। तो अगर हम इसके दिल के स्ट्रक्चर को देखें तो भाई इस तरीके से होगा, ये देखो इस तरीके से होता है, ऐसे ऐसे, फिर यहां से ये इस तरीके से होता है, ऐसे होता है, ठीक है। फिर यहां से ये ऐसे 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 करके होगा, ठीक, ऐसे करके, ये यहाँ ऐसे आ जाएगा, ऐसे आ गया, ठीक है। यहाँ से कैसे आया, यहाँ से ऐसे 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 करके ये ऐसे आ गया, चलो जी आ गया। अब यहाँ से जैसे हम इंसानों का होता है ना, यहाँ से भी ऐसे करके ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है। सीख लो कैसे बनाते हैं, काम आएगा, ओके। जब हम ह्यूमन हार्ट के ऊपर जाएंगे ना, तो ह्यूमन हार्ट के भी मैं ऐसे ही बना के बढ़िया से एकदम डायग्राम बना के आपको सिखाऊंगी कि ह्यूमन हार्ट बनाते कैसे हैं, ठीक है। चलो फिर यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से, चलो दूसरे कलर से बनाएंगे ये तो, लो इस कलर से बनाते हैं ये। तो ये इस तरीके से एक स्ट्रक्चर ऐसे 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 करके यहाँ से आता है, ठीक है। एक स्ट्रक्चर यहाँ से इस तरीके से होता है, ऐसे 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 करके, ओके, ठीक है। फिर इसके अंदर एक अंडरलाइन भी होती है जो इस तरीके से इसको फॉलो करती है, ओके, ठीक है। ये इस तरीके से इसने इसको फॉलो कर लिया। फिर क्या हुआ, फिर इसके अंदर क्या होता है, इस तरीके से भी कुछ स्ट्रक्चर्स मौजूद होते हैं ऐसे करके, ठीक है। यहाँ से भी ऐसे करके हो गए, ठीक है। और क्या हो गया भाई, यहाँ से एक इस तरीके से ऐसे स्ट्रक्चर निकल गया, ठीक। ये सब क्या है, अंदर ही अंदर चल रहा है जो कुछ भी है इसमें, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, थ्री चैम्बर्ड हार्ट है, किसका, किसका, उभयचर का, एम्फीबियन का, ठीक है। अब चलो इसकी नेमिंग देख लेते हैं। अगर हम नेमिंग की बात करते हैं यहाँ पर, तो ये जो आपको दो दिख रहे हैं, ये जो दो हिस्से हैं, एक ये वाला और ये वाला, ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है भाई धमनी चाप, धमनी चाप, जिसको क्या बोलते हैं हम, ऑर्टिक ट्रंक्स, ठीक है। अब ये वाला कौन सा हिस्सा है हमारा, ये वाला हिस्सा है भाई बायां अलिंद, बायां अलिंद, ठीक है, यानी कि राइट, राइट ऑरिकल। ये बायां है तो इसका मतलब ये कौन सा होगा, दायां होगा, दायां अलिंद, ठीक है, यानी कि लेफ्ट ऑरिकल, ठीक है, ये हो गया लेफ्ट ऑरिकल। अब क्या बचे हमारे पास, अब अलिंद तो आ गए, दो अलिंद है हमारे पास, और हमने क्या बात करी कि एक निलय होगा, ठीक है। तो निलय क्या है, ये रहा भाई, ये रहा निलय, यानी कि वेंट्रिकल, ठीक है। अब ये वाला जो हिस्सा है ये क्या कहलाता है, धमनी ठीक है, इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे ट्रंसस एट्रियोसस। ठीक है, क्लियर सबको? तो ये क्या है भाई? थ्री चैम्बर्ड हार्ट है एक एम्फीबियन का। ठीक है, और ये इतने इजी तरीके से बनाया ना कि आप भी इसको बना सकते हो। ठीक है, यहाँ से बनाया, यहाँ से बनाया, फिर ये बनाना शुरू करा, फिर ये बनाना शुरू करा, फिर ये बना दिया। इसको ऐसे भी कर सकते हो, पहले ये वाला हिस्सा बनाओ, फिर ये वाला बना दो, और यहाँ से इसको ऐसे ऐसे करके बना दो। लगा कहीं टफ? नहीं लगा ना? इसी तरीके जब हम ह्यूमन हार्ट बनाएंगे ना, उसको बनाने में बहुत मजा आएगा। ठीक है, लेकिन अभी यहीं तक इसको रहने देते हैं कि भाई ये थ्री चैम्बर्ड हार्ट है एक एम्फीबियन का। ठीक है, अब यहाँ पर जब हमने हृदय के बारे में बात कर ली है तो भाई ये भी जान लेते हैं कि ये किस प्रकार के प्राणी होते हैं। हमने बात करी भाई इलेवेंथ पॉइंट तक, अब आ जाते हैं ट्वेल्थ पे। तो ये क्या होते हैं? ये एक लिंगी होते हैं। एक लिंगी का मतलब क्या हुआ भाई? नर अलग है और मादा अलग है। ठीक है, ओके, नर और मादा अलग है, चलो हमने मान लिया भाई। अब नर और मादा अलग अलग है तो भाई निषेचन भी होगा यहाँ पर। हम्म, तो यहाँ पर निषेचन कैसा होता है? निषेचन की बात करते हैं तो बाह्य निषेचन होता है यहाँ पर। भाई अगर हम यहाँ पर मेंढक की यानी कि फ्रॉग के बारे में बात करें तो फ्रॉग क्या करता है? हम्म, कि वो अपने अंडे छोड़ देता है पानी में, देखें, और उसके ऊपर जो मेल होता है वो मेल आके उसके ऊपर वो अपने जो है जो क्या बोलते हैं जो जो फीमेल होगी उसके अंडों के ऊपर क्या करेगा, अपने युग्मक छोड़ देगा। ठीक है, युग्मक छोड़ देगा उसके ऊपर, तो वहां संलयन हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे बाह्य निषेचन हो गया। ठीक है, बाह्य निषेचन हो गया तो कहाँ होगा? जल में होगा। कहाँ होगा? जल में होगा। ठीक है, जल में क्या होगा फिर यहाँ से युग्मक बनेंगे, युग्मक बन गए भाई, युग्मक बन गए तो क्या होगा भाई? संलयन हो जाएगा। ठीक है, संलयन होगा तो उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे लार्वा अवस्था देखने को मिलती है। लार्वा अवस्था यहाँ पर अवस्था, हाँ, जब यहाँ पर लार्वा अवस्था देखने को मिल रही है तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पर परिवर्तन कैसा है। फटाफट से कमेंट में बताओ कि कैसा परिवर्तन यहाँ आपको देखने को मिलेगा। चैटिंग छोड़ दो, चैटिंग छोड़ दो, ये बताओ परिवर्तन कैसे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष मिलेगा क्योंकि यहाँ पर हमने क्या देख लिया है, लार्वा अवस्था देख ली है। तो यहाँ पर लार्वा अवस्था देखी है तो मतलब क्या है भाई, यहाँ पर अप्रत्यक्ष परिवर्धन, ठीक है, क्या है? अप्रत्यक्ष परिवर्धन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर ट्विस्ट ये है कि जो इसका लार्वा है उसका नाम भी है, ठीक है, इसके लार्वा का नाम क्या है? इसके लार्वा का नाम है रेड पोल, ठीक है, क्या नाम है इसका? रेड पोल। ओके, चलो यहाँ तक ये क्लियर सबको मेरे ख्याल से तो है ना, किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ओके चलो अब देख लेते हैं भाई कि NCERT की लाइंस हमसे क्या बोलना चाह रही हैं। वो भी कुछ कह रही हैं, सुन लो भाई। ये कह रही है कि ये जमीन और पानी दोनों पर रह सकते हैं, ठीक है। एक्टोथर्मिक जानवर है जो गर्म वातावरण में पाए जाते हैं। शरीर सिर और धड़ में विभाजित है, पूंछ मौजूद हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। हमने देखा कि किसी किसी उभयचर में मौजूद होती है। त्वचा बिना किसी परत के चिकनी और खुरदरी होती है, लेकिन इसमें ग्रंथियां होती हैं जो इसे नम बनाती हैं। हमने बात करी थी नम और लसलसी होती है इसकी स्किन, है ना। उनके कोई युग्मित पंख नहीं है, अयुग्मित पंख मौजूद हो सकते हैं। पंख मतलब फिन्स, ठीक है। इनके पास गति के लिए यानी कि मूवमेंट के लिए क्या है, दो जोड़ी अंग होते हैं, मतलब पैर होते हैं। ये फेफड़े और त्वचा के माध्यम से सांस लेते हैं। कुछ वयस्कों में गिल्स बाहरी रूप से मौजूद हो सकते हैं, जैसे कि हमारी मछलियां, ठीक है। हृदय तीन कक्षीय होता है, हमने अभी डायग्राम बनाया था, दो अलिंद और एक निलय, ठीक है। उत्सर्जन अंग अवस्कर कहलाता है। उत्सर्जन सामग्री में अमोनिया और यूरिया शामिल होते हैं। एक मिनट, ठीक है, पेन गिर गया, बताओ। ये असमतापी होते हैं, ठीक है, ओके। यहाँ पर ये एक लिंगी होते हैं, जिसका मतलब लिंग यहाँ पर अलग अलग है, मतलब निषेचन आमतौर पर बाहरी होता है। लिंग अलग अलग है मतलब नर और मादा अलग अलग शरीरों में होते हैं, और इनका क्या है निषेचन, हमने क्या बोला, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, यानी कि शरीर से बाहर होता है, ठीक। हालांकि सैलामेंडर में निषेचन आंतरिक होता है। सैलामेंडर एक ऐसा यहाँ पर एग्जाम्पल आ चुका है जहां पर इंटरनल फर्टिलाइजेशन हो रहा है, ठीक। काया पलट के विकास अप्रत्यक्ष होता है। हमने क्या बात करी, अप्रत्यक्ष यहाँ पर हो रहा है क्योंकि हमें लार्वल स्टेज यहाँ देखने को मिल रही है, ठीक। प्रजनन जल में होता है, यानी कि हमने क्या बोला कि अंडे कहाँ छोड़ते हैं ये अपने, फीमेल पानी में छोड़ती है, ठीक है ना। रहते जमीन पर है लेकिन प्रजनन करने के लिए कहाँ जाते हैं, पानी में जाते हैं।
जैसे मेंढक, सैलामेंडर, बुफो, हाइला एक्सेट्रा एक्सेट्रा। बात करते हैं हम वर्ग सरीसृप यानी कि क्लास रेप्टिलिया, ठीक है। तो यहाँ पर ही आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है एक हरे से रंग का सुंदर सा जीव। जल्दी से कमेंट में बता दो कि इस जीव को कौन कौन पहचानता है, ये जीव क्या है, फटाफट से बता दो, किस किस को मालूम है। हाँ जल्दी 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 जल्दी। ये मत सोचना कि मैं आपके कमेंट्स नहीं देखती हूँ, ठीक है, सारे कमेंट्स देखती हूँ। चलो फिर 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 हम लेकर आते हैं, हम बात करते हैं अगर सरीसृप के बारे में, तो ये ऐसे जीव होते हैं जो क्या करते हैं, रेंगते हैं, है ना। क्या करते हैं ये, ये करते हैं, ये होते हैं रेंगने वाले, रेंगने वाले या फिर सरकने वाले, ठीक है, जीव। ओके ठीक है, हमने बात कर ली कि जीव कैसे होते हैं, ये रेंग के चलते हैं या सिरक के चलते हैं, ठीक है। ये हमारी तरह इस तरीके से नहीं चल सकते हैं, ऐसे नहीं चल सकते हैं, ठीक है। और ये हाथी, घोड़े और गाय इनकी तरह नहीं चल सकते हैं। ये क्या करते हैं, ये सिरक सिरक के चलते हैं, ऐसे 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 करके। हम्म फिर चलो देखते हैं कि ऐसे जीव कहाँ पाए जाते हैं। अगर हम इनकी बात करते हैं इनके आवाज की, ठीक है, आवाज को देखते हैं कि कहाँ पाए जाते हैं, तो ये कहाँ पाए जाते हैं, ये ज्यादातर क्या होते हैं, स्थलीय होते हैं, यानी कि जमीन पे पाए जाते हैं, ठीक है। कहाँ पाए जाते हैं, ये स्थलीय होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी होते हैं जो जल में मिलते हैं, ठीक है। कुछ कहाँ मिलते हैं, जल में, कुछ जलीय भी होते हैं, जलीय जैसे कि मगरमच्छ हो गया, ठीक है, और कछुआ हो गया, हम्म तो और, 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 और सांप ऐसे भी होते हैं, कुछ सांप पानी में भी रहते हैं और कुछ सांप जमीन पे भी रहते हैं। पानी वाले सांपों के नाम बारे में सुना होगा आपने, है ना। तो कुछ सांप होते हैं जमीन पे भी रहते हैं और कुछ पानी में भी रहते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर अगर इनकी हम स्किन को देखते हैं, इनकी त्वचा के बारे में बात करते हैं, सबको अपनी स्किन का बहुत ख्याल होता है भाई, ठीक है। इनको अपनी स्किन का कोई ख्याल नहीं है, बिल्कुल रफ स्किन हो रखी है, कोई मॉइस्चराइजर यूज नहीं करते हैं, साबुन से भी नहीं नहाते हैं, शैम्पू भी नहीं करते हैं, इसलिए क्या होती है, इनकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई होती है, बहुत ज्यादा रफ होती है। हाँ हाँ सच में रफ होती है इनकी स्किन भाई, मजाक नहीं कर रही, ठीक है। तो इनकी त्वचा कैसी होती है, सूखी हुई होती है, सूखी होती है, ठीक है, सूखी हुई होती है, यानी कि शुष्क, शुष्क होती है। ओके, अब ये क्या होती है, दो प्रकार की होती है। कौन सी दो प्रकार की होती है अगर हम बात करें तो भाई, एक में क्या होता है, शल्क होते हैं, ठीक है, यानी कि स्केल्स होते हैं, ठीक। दूसरे में क्या होते हैं, प्रशल्क होते हैं, ठीक है, यानी कि एक्यूट ठीक है, दो होते हैं। अब अगर हम बात करते हैं कि भाई ये दोनों किसमें पाए जाते हैं, स्केल्स और एक्यूट, ठीक है, तो आगे बढ़ाते हैं। यहाँ देखिए मगरमच्छ दिख रहा है आपको, बहुत ही खूबसूरत सा है, हम्म, लेकिन बहुत खतरनाक है, ठीक है। तो ये जो मगरमच्छ है ये किसमें आएगा, इसके ऊपर की जो स्किन है अगर हम बात करें मगरमच्छ की तो कहाँ पर आएगी? अम, तो मगरमच्छ हमारे जो आते हैं वो आते हैं एक्यूट में, मगरमच्छ, ठीक है, ये आ गए। इसमें स्केल्स की बात करें तो इसमें हमारे आ गए सांप, ठीक है, तो दोनों का एग्जाम्पल हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं कि भाई इनके अंदर चलने के लिए क्या चीज ऐसी मौजूद होती है जो चलने में मदद करती है। तो यहाँ पर क्या होता है, कौन सा नंबर आएगा, फोर्थ। यहाँ पर क्या होते हैं, दो जोड़ी क्या होते हैं, पाद, यानी कि पैर होते हैं, ठीक है, ओके जी। तो जैसे कि हम एग्जाम्पल किसका ले सकते हैं, कछुआ, कछुआ हो गया, ठीक है। और क्या कह सकते हैं हम, छिपकली कह सकते हैं, ठीक है। अरे एक, एक ना बहुत पहले एक कार्टून आया करता था डायनासोर के नाम से, अगर आप लोगों को याद हो, किसी ने देख, याद कैसे होगा, बहुत पहले की बात है, ठीक है। दूरदर्शन पे आता था, डी डी वन पे आता था, तो वहां पे वो कार्टून आता था ना, तो उसमें बोलते थे, वो गाना गाते थे कि छिपकली के नाना है, छिपकली के हैं ससुर, डायनासोर डायनासोर डायनासोर, ठीक है। तो वो छिपकली से मुझे वो गाना याद आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो अब हमने ये तो बात कर ली है, ठीक है, ये क्या इनके बाहर के शरीर की बात है, लेकिन अब अगर हम इनके अंदर की बात करते हैं, ठीक है, तो अंदर क्या आता है भाई, सबसे जरूरी चीज इनका हृदय आता है, ठीक है। अगर हम हृदय की बात करते हैं इनके, तो कैसा होता है वो हृदय इनका होता है भाई तीन कोष्ठकीय, तीन कोष्ठीय, यानी कि क्या होता है तीन कोष्ठीय मतलब, भाई तीन कोष्ठीय का मतलब यहाँ पर हो गया है कि इनके पास क्या है, दो अलिंद हैं, ठीक है, और एक क्या है, निलय, ठीक है। लेकिन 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 यहाँ पर एक ट्विस्ट आता है। ट्विस्ट पता है क्या है कि यहाँ पर मगरमच्छ एक ऐसा जीव है, एक ऐसा प्राणी है जहां पर जिसके पास चार चैम्बर्ड हैं, मतलब कि यहाँ तो थ्री चैम्बर्ड है ये, लेकिन मगरमच्छ ऐसा है कि उसके पास चार चैम्बर्ड हार्ट है, ठीक है, जैसे हम मनुष्य में होता है फोर चैम्बर्ड। तो यहाँ पर हम एक स्टार मार्क करके मगरमच्छ लिखेंगे, मगरमच्छ, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें भाई चार कोष्ठकीय होते हैं, चार कोष्ठीय, ठीक है। चार कोष्ठीय मतलब दो क्या हो गए, अलिंद हो गए, और दो क्या हो गए, निलय, ठीक है। अब मगरमच्छ के साथ साथ यहाँ पे एक और आ सकता है, घड़ियाल, घड़ियाल, ये भी है, ठीक है। चलो ये बात कर ली हमने जी, इसके दिल के बारे में भी हम लोगों ने बात कर ली है। अब क्या बात करते हैं हम भाई, इसके कानों के बारे में बात करते हैं कि इसके पास क्या कान मौजूद है। आप जरा यहाँ पर देखिएगा कि इसके पास यहाँ स्ट्रक्चर में कोई कान नजर आ रहा है, या फिर अगर हम इसकी बात करते हैं तो कोई कान नजर आ रहा है, या फिर अगर यहाँ देखें तो कान नजर आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी संरचना दिखती है हमको, ये वाली संरचना कान के जैसी, एक छिद्र जैसी होती है, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई इसके पास क्या है, कान तो नहीं है। सिक्स पॉइंट लिखते हैं हम कि भाई इसके पास बाह्य कर्ण तो नहीं है, ठीक है। क्या है, अनुपस्थित है, अनुपस्थित है। लेकिन इसके पास क्या है, लेकिन इसके पास क्या है, इसके पास कर्ण पटल है, कर्ण पटल यानी कि क्या होता है भाई, छिद्र नुमा संरचना, ठीक है। छेद जो होता है, होल जो होता है, बिल्कुल वैसा स्ट्रक्चर इसके पास मौजूद है, ठीक है जी। चलो हमने ये पढ़ लिया, आगे बढ़ते हैं। फिर हम क्या बात करते हैं इसके बारे में, अम, चलो देखते हैं कि ये कैसे है, ये कैसे बॉडी को रेगुलेट करते हैं अपनी। तो भाई आठवां पॉइंट में देखेंगे ये क्या होते हैं, असमतापी होते हैं। असमतापी मतलब क्या होता है भाई, ये not able to regulate their body temperature, मतलब कि वो इस काबिल नहीं हो पाते हैं कि अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सके, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, असमतापी होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं। अगला पॉइंट है भाई इसमें क्या है कि अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं छिपकली और सांप का, ठीक है, कौन सा नंबर है, नाइन। अगर हम छिपकली और सांप की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है भाई, ये क्या करते हैं दोनों, कभी आपने देखा होगा कि ये अपनी जो स्किन होते हैं ना उसको हटा देते हैं, है ना, जो हम बोलते हैं केचुली सी, पता नहीं केचुली बोलते हैं क्या बोलते हैं उसको, जरा कमेंट में बता देना क्या बोलते हैं, मुझे एक्चुअली में याद नहीं आ रहा कि इसको क्या बोलते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये अपनी स्किन को ना छोड़ देते हैं कभी कभी। सांप की भी देखी होगी आप लोगों ने, बहुत बार देखी होगी कि सांप अपनी स्किन छोड़ देता है, ठीक है। कई बार होता है घरों में भी हमें दिख जाती है कि छिपकली अपनी स्किन छोड़ देती है, ठीक है। तो वो जो स्किन होती है उसको हम क्या बोलते हैं, ये क्या करते हैं, अपनी त्वचा को, त्वचा त्वचा को क्या करते हैं? छोड़ देते हैं, छोड़ देते हैं, ठीक है। और ये इनकी जो त्वचा होती है जिसको ये छोड़ देते हैं उसको क्या बोलते हैं हम? दूसरे पेन से लिख देते हैं, चलो इसको, इस त्वचा को बोलते हैं हम, क्या बोलते हैं? केचुल, ठीक है, इसको बोला हमने केचुल बोला, ठीक है। यानी कि ये क्या है? पुरानी त्वचा, पुरानी त्वचा, ठीक है। चलो जी ठीक है, यहाँ समझ गए हम। अब बात करते हैं कि ये जो जीव होते हैं ये कैसे जीव होते हैं भाई, मतलब कि इनके एक ही शरीर होता है जिसमें नर और मादा दोनों होते हैं, ये दोनों अलग-अलग होते हैं। हम्म, तो देखते हैं अगर हम शरीर के ऊपर जाएं इनके, तो ये प्राणी कैसे होते हैं? ये प्राणी होते हैं भाई एक लिंगी, दूर हो गया ना। कैसे प्राणी है ये? एक लिंगी प्राणी है। एक लिंगी का मतलब क्या हो गया कि नर अलग है, ठीक है, और मादा भी अलग है। ओके जी ठीक है। अब जब नर और मादा यहाँ दोनों मौजूद हैं तो इसका मतलब भाई इनकी संतति भी बनेगी, ठीक है। तो हम क्या कह सकते हैं, अगर इलेवेंथ पॉइंट को देखें तो ये कैसे होते हैं? अंडज होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं? अंडज होते हैं, यानी कि अंडा देते हैं, ठीक। चलो अब अगर मतलब ये अंडा दे रहे हैं तो इसमें मतलब कि परिवर्तन भी हो रहा होगा, तो परिवर्तन कैसे देखने को मिलता है यहाँ पे? हम्म, तो यहाँ पे हमको अप्रत्यक्ष परिवर्तन देखने को मिलता है, नहीं प्रत्यक्ष परिवर्तन, प्रत्यक्ष परिवर्तन यहाँ देखने को मिल रहा है, परिवर्धन, ठीक है, प्रत्यक्ष परिवर्तन यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर लार्वा की स्टेज नहीं है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जब परिवर्तन भी देखने को मिल रहा है, ये अंडज भी है, निषेचन भी है, तो बात आती है कि भाई यहाँ पर निषेचन कैसा होता है। यहाँ पर अगर निषेचन की बात करें तो निषेचन कैसा है? तो भाई यहाँ पर निषेचन कैसा है? आंतरिक है, आंतरिक यानी कि इंटरनल, ठीक है, यहाँ पर कैसा निषेचन है? आंतरिक निषेचन है, यानी कि शरीर के अंदर होता है। उसके बाद ये अंडा क्या करते हैं? बाहर निकाल देते हैं। ठीक है, निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन क्या होगा? फीमेल के अंदर होगा, लेकिन उसके बाद क्या होगा भाई? अंडे को वो बाहर निकाल देते हैं। बाकी सारे प्रोसेस वो उसकी देख रेख करना, उसको हैच करना मतलब गर्मी देना, सब चीजें इसके शरीर के बाहर होती है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। ओ सांप, तो सांप के बारे में हमने बता ही दिया है भाई कि सांप क्या होता है कि ये अपनी केचुली जो होती है, केचुली बोलते हैं ना इसको, हाँ क्या बोलते हैं, जो उसकी त्वचा होती है, केचुल, ठीक है, क्या होती है? पुरानी स्किन होती है ये इसकी, ठीक है, पुरानी स्किन है। तो भाई देखो इनके पास तो ऑप्शन है कि अगर इनकी स्किन खराब हो गई है तो ये नई स्किन कर सकते हैं, पर हमारे पास, हम इंसानों के पास तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि हमारी स्किन खराब हो गई तो चलो यार ये स्किन खराब हो गई है, चलो आज क्या करते हैं स्किन बदल लेते हैं। हमें तो इसके लिए पैसा देना पड़ेगा भाई, डर्मो जो डर्मोलॉजिस्ट होते हैं उनके पास जाके क्या करना है भाई साहब, पैसा ले लो और स्किन बदल दो हमारी, है इनका अच्छा है, फ्री फंड में सबका सारे काम हो जाते हैं इनके, फिर से ये नए नए चमक धमक वाले बन जाते हैं, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके चलो अब देख लेते हैं भाई टेक्स्ट बुक क्या बोल रही है हमसे, ठीक है। तो ये टेक्स्ट बुक क्या बोल रही है भाई कि ये क्या होते हैं, ये रेंगने वाले होते हैं और बिल खोदने वाले स्थलीय जानवर हैं, ठीक है। बिल में रहते हैं, सांप कहाँ रहता है? बिल में रहता है, ठीक है। जिनके शरीर पर शल्क होते हैं, हम्म, शल्क मतलब कि बताया था स्केल होते हैं। ठंडे खून वाले जानवर होते हैं जो दुनिया के अधिकांश गर्म क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ठीक है। इनकी त्वचा शुष्क होती है और खुरदरी होती है, जिसमें कोई ग्रंथि नहीं होती है। स्किन देख के आपको पता चल जाएगा भाई कितनी रफ है, चाहे आप छिपकली को देखो, ठीक है, और चाहे आप मगरमच्छ की स्किन को देखो, ठीक है, और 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 चाहे कमेलियन जो होता है, कमेलियन मतलब अरे गिरगिट जो रंग बदलता है, हम्म, ठीक है। इनका जो शरीर होता है वो सिर, गर्दन, धड़ और पूंछ में विभाजित होता है, ठीक, चार हिस्सों में होता है, सिर, गर्दन, वक्ष और पीछे की टेल हो गई इनकी पूंछ। श्वसन कहाँ से होता है? फेफड़ों की मदद से होता है, ठीक है। ये फेफड़ों की मदद से क्या करते हैं? श्वसन की क्रिया करते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। दिख गई छिपकली, उफ, छिपकली से भाई बहुत डर लगता है। <laughs> चलो, अंग मौजूद हो भी सकते हैं और नहीं भी। यदि उनके अंग हैं तो वो क्या होंगे? पेंटाडेक्टाइल अंगों के दो जोड़े हैं जिनमें प्रत्येक में पंजे मौजूद होते हैं। सांपों के अंग नहीं होते हैं, देखो आप, ठीक है। सांपों के क्या आपने हाथ देखे हैं? क्या आपने पैर देखे हैं सांपों के? नहीं देखे, सिर्फ जीभ देखी है जिसमें जहर होता है, इसके अलावा कुछ नहीं देखा हमने, ठीक है।
तीन कक्षीय हृदय होता है इनका, यानी कि थ्री चैम्बर्ड होता है इसको बोलें तो। हृदय क्या है? थ्री चैम्बर्ड, ठीक है। हालांकि जो मगरमच्छ होते हैं उनका हृदय क्या होता है? फोर चैम्बर्ड होता है, ठीक है। क्या है? Four chambered. तंत्रिका तंत्र में बारह जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं शामिल होती हैं। सरीसृपों में बाहरी कान के छिद्र नहीं होते हैं। हम्म सरीसृप आमतौर पर यूकैरियोट यू यूरी यूरिकोटेलिक, मैं वही सोचूं यूकैरियोटिक कहां से आ गया इसमें, चलो यूरिकोटेलिक होते हैं। ये अधिकतर नाइट्रोजन युक्त अपशिष्टों को यूरिक एसिड के रूप में उत्सर्जित करते हैं। मतलब जो इनका उत्सर्जन वाला मटेरियल है, जो एक जो वेस्ट मटेरियल है, ठीक है, वो उसकी बात चल रही है यहाँ पर, नाइट्रोजन युक्त होता है वो, ठीक है। निषेचन आंतरिक होता है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये अंडाकार होते हैं और अंडे बहुत जर्दी वाले होते हैं। विकास कैसा है इनका? प्रत्यक्ष है, जैसे कि सांप हो गया, कछुए हो गया, छिपकली हो गई, मगरमच्छ हो गया। आ खत्म। देखा कितनी जल्दी है ना, था ना कितना छोटू सा और कितना इंटरेस्टिंग सा। हम्म तो मुझे नहीं लगता कि इसको समझने में आपको दिक्कत हुई होगी, जरा सी भी नहीं हुई होगी ना। तो क्या करना है फिर आपको, इस फटाफट से छोटू से लेक्चर को क्या करना है आपको, रिकॉल करना है, ठीक है। चलो फटाफट से रिकॉल कर लेते हैं। कैसे रिकॉल करते हैं, आ जाओ, चलो देख लेते हैं फटाफट कि हमने क्या क्या बात करी है। हमने यहाँ पे बात कर ली है भाई रेंगने वाले होते हैं या सरकने वाले होते हैं जीव, ठीक। आवास कहाँ होता है? ज्यादातर तो स्थल पे मिलते हैं हमको, जमीन के ऊपर, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं भाई जो कहाँ मिलते हैं हमको, पानी में, जैसे कि मगरमच्छ हो गया, घड़ियाल हो गया और कछुआ हो गया। कछुए की जगह मुझे अखरोट याद आ रहा था, तो अब मैं सोच रही हूँ मुझे क्या सोच के अखरोट याद आया होगा कि मैंने अखरोट बोलने वाली थी मैं कछुए को <laughs> है ना। फिर मैंने क्या कहा, ये मॉइस्चराइजर नहीं लगाते हैं, क्रीम नहीं लगाते हैं, तो इनकी स्किन क्या है, बहुत डल है। अगर आप भी अपने बॉडी के ऊपर क्या मॉइस्चराइजर नहीं लगाओगे ना तो आपकी स्किन भी डल हो जाएगी, समझ रहे हो। हम्म अब इनकी स्किन के ऊपर क्या होता है भाई, शल्क मौजूद होते हैं किसी किसी पे, और किसी किसी पे क्या होते हैं, प्रशल्क होते हैं, ठीक है। तो शल्क को क्या बोलेंगे हम, स्केल बोलेंगे, और प्रशल्क क्या है, एक्यूट, ठीक है। चलो फिर क्या बात करते हैं कि अगर हमने क्या बोला कि भाई अगर सांप की बात करें हम या फिर छिपकली की बात करें, तो ये कॉमन सी चीजें हम लोगों ने नोटिस भी करी होंगी कि वो जब उनकी स्किन पुरानी हो जाती है तो वो अपनी स्किन छोड़ देते हैं, ठीक है। हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है तो ये गलती मत कीजिएगा बिल्कुल भी <laughs> कि अपनी स्किन छुटाने लग जाओ आप, है ना।
ठीक है, चलो फिर क्या बात करी हमने, हमने इसके हृदय के बारे में बात करी कि भाई तीन कोष्ठीय इनके दिल होते हैं, हृदय होते हैं, ठीक है, जिसमें दो अलिंद होते हैं और एक निलय होता है। लेकिन हमने यहाँ पर एक्सेप्शन भी देखे थे कि घड़ियाल और मगरमच्छ जिनके चार कोष्ठीय हृदय होते हैं हमारे तरह के से, क्योंकि हमारे क्या है, फोर चैम्बर्ड हार्ट है, तो ऐसे मगरमच्छ और घड़ियाल के भी हैं। हम्म फिर हमने बात करी थी कि जैसे हमारे बाहर ये कान होते हैं, ये कान है ना हमारे बाहर, इनके नहीं होते हैं। इनके पास क्या होता है, कर्णपटल होते हैं, यानी कि छिद्र जैसी संरचना होती है, एक होल जैसी स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, आंखों के साइडों में, ठीक है, ठीक है। सोच के देखो, अगर अगर जो है ये सांप के कान आ जाएंगे तो सांप कैसा दिखाई देगा, कैसा दिखाई देगा? ये सांप है, इसके अगर कान आ जाएंगे तो उफ, अजीब सा लगेगा ना। चलो ठीक है, फिर क्या हमने बात करी भाई, ये असमतापी होते हैं, यानी कि they are not able to regulate their body temperature, है ना। इसीलिए छिपकलियां देखी है, ठंडियों में नहीं दिखती हैं आपको, गर्मियों में दिखती है सिर्फ। गर्मी के मारे ना पगला जाती है और बाहर निकल आती हैं, इसीलिए। चलो फिर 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 अरे क्या था, हाँ <laughs> फिर क्या होता है कि अच्छा ये कैसे प्राणी है, ये एक लिंगी, यानी कि जो नर होता है उसका शरीर अलग है और जो मादा है उसकी शरीर उसका, उसका शरीर अलग है, उसकी शरीर अलग है, है ना। तो दोनों के शरीर अलग अलग होता है। अब क्या होता है, शरीर अलग अलग है, लेकिन क्या होगा भाई, संतति तो बनानी है। संतति कैसे बनती है इनकी कि जितना भी कार्यक्रम है वो कहाँ होगा, मादा के शरीर के अंदर होगा, लेकिन वो अंडे बाहर निकाल देगी और उसके बाद उसकी देखरेख करना और क्या बोलते हैं उसको गर्मी देना, ये सब वो शरीर के बाहर करती है। हम्म <coughs> उफ, अब क्या होते हैं, ये अंडज होते हैं, ये अंडे देते हैं, ये भी याद रखना। हम्म प्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, मतलब यहाँ लार्वल स्टेज नहीं होती है, ठीक है। निषेचन आंतरिक होता है, यानी कि शरीर के अंदर ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ठीक है। चलो बाकी तो आपने देख ही लिया है। यहाँ अगर हम देखें सांप के अगर कान आ जाते हैं, है ना, <laughs> कैसा लगेगा ना ये सांप, कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है बेचारा। चलो खैर कोई नहीं, इसके पास, इस सांप के पास कान नहीं होता, वो छोटे छोटे से आंखों के साइड में क्या होते हैं, छेद होते हैं, ठीक है। चलो फिर बच्चा पार्टी चलते हैं हम, चलो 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, थैंक यू पे पहुंच गए हैं हम, ठीक है। तो फिर आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अपने अगले क्लास में, और जो बचा कुचा है वो कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, इसको रिवाइज करना है, अच्छे से पढ़ना है, कोई डाउट हो तो डाउट पूछना है। ये मत सोचिए कि मैं आपके क्वेश्चन, आपके जो चैट्स हैं नहीं देखती हूँ, सब देखती हूँ, ठीक है। पता चलता है कि कौन क्या बातें कर रहा है, कौन किससे इंस्टा आईडी मांग रहा है, ठीक है, कौन कब पूछ रहा है तुमने खाना खाया नहीं खाया, ठीक है, कब ऑनलाइन आओगे, कौन सी क्लास में मिलोगे, सब पता चलता है, ठीक है ना। <laughs> चलो ठीक है, फिर मस्ती करो, खुश रहो, अच्छे से रहो, अपना ख्याल रखो, ठीक है। लेकिन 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 पढ़ाई करना बिल्कुल नहीं भूलना है। अगली क्लास में वापस यहीं आना है, यहीं पे हमसे मिलना है, ठीक है। चलो फिर चलती हूँ और जल्दी वापस आती हूँ, तब तक के लिए टाटा।